ये है प्राइम न्यूज क्योंकि सच जरूरी है वोट डालने के दोरान प्रधान मंत्री बोधी के रोटशो पर बचा खबासान कंग्रेस ने चुनाओ आयोग पर पक्षपात करने का गंभीर आरूप लगाया कंग्रेसी ने तार अर्धीप सुर्जिवाला ने मुख्य चुनाओ आयोग को बर्खास करने की मांग की कंग्रेसी कारिकरताओ ने चुनाओ आयोग का घेराओ भी किया भारतिय नौसेना में शामिल हुआ आई एनस कलवरी पिये मोधी ने कलवरी को बताया मेकिन इंडिया की उपलब्धी कहा भारतिय नौसेना ने जरूरत के वक्त हर बार देश का गौरब बढ़ाया उत्तरप्रदेश विदान सभाके शीत काली इन सत्र का पहला दिन हंगामे की भेच चड़ा विपक्ष ने सरकार को किसानों के मुद्दे और बड़े हुए बिजली के दामों पर जम कर घेरा सरकार और विपक्ष के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर चला सदन की कारवाई शुकरवार सुभए 11 बजे तक के लिए इस्थगित की गई बैंक अकाउन से आधार के लिंक करने की सीमा बढ़ाई गई आधार लिंक कराने के लिए अब 31 मर्च होगी डेडलाइन पहले 31 दिसंबर तक का सरकार ने दिया था समय प्रदेश की राज़दारी लखनव में स्वास्ते सिस्टम की पोल खुली एम्बुलेंस समय पर नहीं पहुची तो महिला ने ई रिक्षा में नवजाद को जन्म दिया अस्पताल पहुचने पर करमचारियों की लापरवाही भी सामने आए नवजाद नर्स के हाथों से स्ट्रेचर पर गिरा नमस्कार स्वागत आप सुपी का प्राइम न्यूस पर मैहूरा जीव रगुनंदन वक्त प्राइम एजंडा का है आज प्राइम एजंडा में बात गुजरात विदानसवा चुनाओ और एक्जिट पोल की होगी दो चरलों की वोटिंग पूरी हो चुकी है और अब वक्त महा एक्जिट पोल का है गुजरात विदानसवा चुनाओ को लेकर सभी का ब्लड प्रेशर हाई है बड़ा हुआ है अब राजनितिक दलों से यही आग रहे है कि वोटिंग पूरी हो गई है खत्म हो गई है अब 18 दिसंबर को नतीजे तै करेंगे कि किस के बयान से किस को फायदा हुआ और किसे नुकसान पानी वाली जहाज की सवारी से पियम मोदी के बले ही सुरक्षा से खिलवार हुआ हो लेकिन क्या प्रदान मंत्री मोदी का ये लिया गया रिस्क कामयाब हुआ ये जानना दिल्चस्प रहेगा चुनाओ तो हिमाचल में भी हुए है लेकिन सबकी निगाग गुजरात पर ही टिकी हुई है दरसल गुजरात ही वो मॉडल है जिसकी सवारी साल 2014 में प्रदान मंत्री मोदी ने की थी और वो दिल्ली तक पहुँचे थे दिल्ली तक का सफर उन्होंने तै किया था कॉंग्रेस इसी कोशिश में थी कि अगर बीजेपी गुजरात में गिर गई तो फिर साल 2019 में होने वाले लोकसवा चुनाओ में बीजेपी के लिए राहकाटों भरी होगी बीजेपी कॉंग्रेस के इस्दाओं को बखू भी समझ रही थी इसलिए उसने अपना पूरा दम पूरी ताकत जोग दी पहले चुनाओ से जादे काटेदार नडाई दूसरे चुनाओ की वोटिंग से पहले दिखाई दी राहूल गांदी के इंट्रिव्यू पर सक्षातकार पर रोक लगाने के बाद इलेक्शन कमिशन की भूमिका पर कॉंग्रिस पार्टी सवाल खड़े कर रही है तो वहीं बीजेपी भी कॉंग्रिस को घिरने के लिए नए नए हथियार निकाल रही है बराल चुनाओ खत्म हो चुका है और वक्त एक्जिट पोल का है इसके जरिये यह समझने की कोशिश होगी कि गुजरात में किसका राज होने वाला है एक्जिट पोलों में जो तस्वीर दिखाई दे रही है महा एक्जिट पोल के जरिये हम आपको वो बताना चाहते हैं आपके सामने वो रखना चाहते हैं बीजेपी बहुमत की तरफ यानि एक बार फिर से गुजरात और हिमाचल में हिमाचल में परिवर्तन की लहर जबके गुजरात में बीजेपी एक बार फिर से सरकार बनाने की तरफ है बीजेपी के दुबारे सत्ता में पहुचने की संकेत मिल रहे हैं अलग-अलग एजन्सी और अलग-अलग टेलिविजन चैनल्स ने जो सर्वे किये हैं उसमें बीजेपी को स्पस्ट बहुमत मिलता दिख रहा है मोदी मैजिक के काइम होने का दावा इन सर्वे में किया जा रहा है एक्जिट पॉल क्या तस्वीर पेश कर रहे है क्या तस्वीर रख रहे है ये जरा देखिए आंकड़े हम आपको समझाना चाहते हैं टिवी स्क्रीन पर ये आंकड़े आपके होंगे अगर हम अलग-अलग एजन्सी और अलग-अलग निउस चैनल के हिसाब से देखे तो इस्थिती कुछ ये बन रही है कि ABP News और CSDS ने दो और आकरी चनल के बाद जो एक्जिट पॉल की तस्वीर रखी है उसमें BJP को 112 से 122 सीटें जबकि Congress गटबंदन को 60 से 68 सीटें और अधर्स के खाते में 0 से 2 के 20 सीटें जाती दिख रही है ये ABP News और CSDS का एक्जिट पॉल है जो इस वक्त हम आपको दिखा रहे है Times Now और VMR का सर्वे देखे 109 BJP 70 Congress गटबंदन जबकि अनिके खाते में वो 3 को दे रहे है वही रेपब्लिक टीवी 109, 71 और 2, 109 BJP, 71 Congress, News Nation का देखे 124, 55 और 3 ये स्थिती है अलग-अलग एक्जिट पॉल में आज तक और एक्सिस के एक्जिट पॉल में जो आकड़ा है वो 99 से 113 तक BJP को दे रहे है आज तक और एक्सिस की अगर बात करें और 68 से लेकर 82 तक वो Congress गटबंदन को दे रहे है जबकि 1 से लेकर 4 तक वो अधर्स के खाते में दे रहे हैं अनिके खाते में ये आकड़ा जा रहा है गुल मिलाकर देखिया अभी जो इंतजार है वो News 24 और चानक्या के एक्जिट पॉल का है उनकी तरफ से अभी कोई आकड़ा सामने नहीं आया है लेकिन ABP News, CSDS, Sahara, Times Now, VMR, Republic, आज तक Axis, News Nation इन सब के आकड़े हम आपको दिखा रहे हैं और सारे एक्जिट पॉल के आकड़े एक ही तस्वीर बया कर रहे हैं के गुजरात में एक बार फिर से मोधी फैक्टर, मोधी मैजिक कामियाब हुआ है और बहुत कमफर्टिवल विक्ट्री, हलाके 150 के लक्ष से वो दूर है 150 सीटों के हासिल करने का दावा, टारगेट 150 का दावा बीजेपी की तरफ से कहा गया था, किया गया था उससे काफी दूर है, लेकिन जो कमफर्टिवल बहुमत है, वो बीजेपी को मिलता दिखाई दे रहा है कुल 182 सीटों की विदान सभा गुजरात की, 92 का वो जादू याकडा 92 और उससे बहुत आगे बीजेपी हर एक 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 एकजिट पोल में दिखाई दे रही है इससे पहले कि हम अपने पैनल पर जाएं और एकजिट पोल के ये आँकड़े क्या इशारा कर रहे हैं, क्या अभी भी कोई चमतकार हो सकता है हम एक बार फिर से अपने दर्शकों को ही बता दे कि एक आकड़े का हमें इंतदार है, News 24 और चानक्या का संभवता या तो आ गया होगा या फिर आ रहा होगा वो भी इनी आकड़ों के साथ जाता है, कुछ ऐसी पिक्चर रखता है या उसमें कोई डिफर पिक्चर देखने को मिलती है लेकिन अब तक चार बजे के बाद से लेकर अब तक जितने भी एकजिट पोल आए हैं, जितने भी निउस चैनल और अजनसियों के वो सब कंफर्टिवल विक्ट्री का इशारा संकेत बीजेपी के लिए कर रहे हैं कॉंग्रेस पार्टि के नेता प्रवक्ता है, विभाष शुकला जी, समाजवादी पार्टि की नेता प्रवक्ता हमारे साथ जुड़ी हुई है सबी भेहमानों का बहुत बहुत स्वागत है, जल्दी से रियक्शन ले लेते हैं विष्णोई साब, अनुमान उसी तरफ जा रहे हैं, या फिर जो इस्थिती थी, 22 साल के एंटी इनकंबेंसी, राहूल गामदी की मैनत, पार्टिदार आमदोलन, जीस्टी को लेकर गुस्सा, बहुत तरीके का विश्लेशन था, लेकिन यहां जो रिफ्लेक्शन है, वो ब कॉंग्रिस के वहां पर निता थे, शंकर सिंग बगेला, उन्होंने वहां पर छोड़ दिया, अब जिस तरह दिल्ली के अंदर, बीजेपी ने किया, कि बाहर से, वो क्या नाम था, गिरन वेदी को ले आए, और उनको लाकर खड़ा कर दिया, और उनको मुख्यमंत्री का कं इजरात के अंदर की, जो धरातल पे काम होना चाहिए, जो धरातल के कारेकरता का काम होना चाहिए, एक है परसेप्शन, और दूसरा है परसेप्शन के बाद, उन नीचे तक कारेकरताओं की जो लड़ी होती है, उसको पिरोना, तब वहां पर वोट वोट बूत तक जाता है इस सारे मामले में परसेप्शन के मामले पर ही कॉंग्रेस ज्यादा लगी रही तो इसके कारण मेडिया में इस जंग से लगने लगा था कि शायद इस बार कॉंग्रेस को बहां पर सत्ता परिवातन का लाब मिल सकता है लेकिन जो अभी आंकड़े आए हैं उसके इसाब से लगता है कि उस तरह की सिती नहीं है जातर एक्जिट पोल में दो तिहाई मत दो तिहाई सीटे बीजेपी को और उसके मुकाबले एक तिहाई बीजेपी को ज़्यादा मिला है हाउस से तो इस दंग की सारी सिती पैदा हो रहे हैं यानि सर आप कह रहे हैं कि जो गलती दिल्ली में बीजेपी ने किरणवेदी को लेकर की थी कॉंग्रेस ने कुछ वैसी ही गलती गुजरात में की है और ये नंबर्स उसकी तरफ इशारा कर रहे है आर्प्युपाध्याय साथ क्या हुआ सरेंटी इंकम्बेंसी का राउल गांदी की बैनत का पाटिदार आंदोलन के बाज जो एक उभार था उसका सारी चीजे धराशाई केवल एक की फैक्टर मोधी फैक्टर देखिए दो चीजे हैं मैं इस बास से बिल्कुल देखिए एग्जिट पोल क्या है चार वज़े से आना चुरू होगई तो चार वज़े तक आप कितने फील्ड में कितने लोगों से बात करके एक अनुमान होता है ये कभी भी ये नहीं कि एड़्जेक्ट होते हैं और बि तक मेरा अपना है कि वो जो आंदोलन था उसके साथ बिल्कुल हार्दिक के साथ कहने के नजर आ रहा था दूसरा है कि भी गुजरात मॉडल जिसके ओपर पूरे देश को एक्चुल मैं भी सासन और प्रदान मंत्री की गद्दी मिली वो भी बहुत बुरी तर एक्चुल फ भी हम औरंग जेप पर या कहीं पाकिस्तान पर या अफगानिस्तान पर वो एलेक्सिंग का कमपेन नहीं जाता फिर वो जन्यव पर आ गया मंदर पर आ गया तो वो कहीं न कहीं बिल्कुल किलियर हो रहा था हां लेकिन जिस तरीके से बीजेप की कोसिस रही कि भी कर रही थे और दूसरी बात उसमें रहती है देखिए बीजेपी के जो अगर मालीजे मुस्लिम जो मत दाता है उसमें महिला है अगर बीजेपी के पक्षें मत करती है जो कि अभी रजल्ट आएगा तो पता लग जाएगा कि भी कितने परसेंट उन्हें भी बोर्ट जब फाइनल आकड़े आएंगे 18 तारीक को तब एक वो मुकमल पिक्चर हमें देखने को मिलेगी हम इन सारे फैक्टर्स पर लंबी चर्चा कर पाएंगे लेकिन अभी आप ये कह रहे हैं कि अगर ये आकड़े असली पिक्चर के साथ मेल खाते हैं तो ये जी हमारे साथ है आईपी सिंग साव है विवाजी है बरजंदर सिंग जी हमारे साथ है नाम प्लीज ठीक किया जाए बरजंदर सिंग कॉंग्रेस पार्टी के नेता प्रवक्ता हमारे साथ है विजव पादियाए जी एक्जिट पॉल के अंकड़े क्या इशारा कर रहे हैं स कि तेगे रहवनानंदं जी दो-तीन बाते हैं पहली बात तो डेवलब्मेंट को जंता कभी वोट करती नहीं अगर डेवलब्मेंट को वोट करती तो उत्तर प्रदेश के चुनाओं में कम से खम लखनौ जो राज़धानी तो बुरी तरह से हारे लखनुग राधधानी की सारी सीटे समाजवादी पाटी हार गई उनकी छोटे भाई की पत्नी हार गई उनका रिष्टे का भाई हार गया तो डिवल्लमेंट में कभी इवेंट की आप देखिए कैपिटन सर्मा को 98 में बीजेपी ने अमेटी मेहरा दिया तो ये कभी डिवल्लमेंट में आपको रोकरा चाहते हैं सर्थ आपको रोकरा चाहते हैं निउस 24 चानक्या का अंकड़ा भी आ गया है आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे अब अपने दर्शकों को बता दे उसके बाद सीधे सर आपके पास आ रहे है 135 135 सीटे निउस 24 चानक्या पीजेपी को दे रहा है जबकि 47 47 सीटे कॉंग्रेस गडबंदन को दे रहा है और अदर्श के खाते में बकॉल निउस 24 चानक्या कोई सीट नहीं जा रही है इस आकड़े का इंतजार था क्योंकि पिछले 2-3 बार ऐसा माना गया कि ये रियलिटी के काफी करीब होता है यानि अब अगर हम निउस 24 चानक्या के आंकड़े को भी इंक्लूड कर ले तो पिक्चर कम से कम एग्जिट पोल में पूरी तरीके से साफ है कि डेर सो भले ही हासिल न कर पा रही हो जो लक्ष बीजेपी ने या बीजेपी की रास्टी अब्जेक्ष ने गुजरात में अपने लिए रखा था लेकिन कमफोर्टेवल विनिंग की तरफ विन सिचुएशन की तरफ इस एग्जिट पोल में बीजेपी दिखाई दे रही है विजा जी प्लीज कमेंट करें सर पूरा करें तो मैं यह कह रहा था कि विकास के नाम पे वोट कभी नहीं मिलता दिल्ली में लोग कहते थे सीला दिक्षित ने बहुत विकास किया लेकिन सरकार केजरिवाल की बन गई तो विकास से तो वोट मिलता नहीं, वोट मिलता है हमें सा emotional मुद्दो से, लेकिन जो important है जो गुजरात चुनाव के लिए और जो देश के आगे के चुनावी राजनीत के लिए बहुत important है, पहली बार 89 के बाद कांग्रेस ने वहाँ धर्म को पकड़ा, कांग्रेस ने समाजि में कांग्रेस को बढ़त मिलती है, या कांग्रेस काम्याब होती नजर आती है, तो यह आगे के भविस के राजनीत में बहुत important हो जाएगी, और मेरा ऐसा मानना है, तब शायद debate इसमें भी शुरू हो जाएगी, कि पचास परसेंट का जो reservation का अभी अभी जो criteria बना रखा है किस से ज़्यादा reservation नहीं होगा, शायद उसको break करने की भी पहस शुरू हो जाएगी, तो एक इस्तिती ये पैदा हुई, दूसरी, अब जो जब सारे सर्वे अगर BJP को जीतता हुआ दिखा रहे हैं, तो ये बात निश्चित तोर पे इतना तो जरूर दिखाती है कि BJP वहा बहुत आंकड़ों का हेर फेर होता है, अगर चालकिक का नहीं होगा, तो शायद आज तक का सही हो जाएगा, बात इतनी से ही खाली है, या दूसरी के बीच का कोई आंकड़ा आ जाएगा, लेकिन गुजरात के चुनाओं का बहुत माइने है, क्योंकि कांग्रेस ने वहाँ कि ये गुजरात की जो नई प्रयोक साला है, राजडीत का जो नया प्रयोक हुआ है, दो हजार एक के बाज, ये जो नई प्रयोक साला में नया इन्होंने एक बनाया है अचार, राजनिती का चार, ये आगे जाकि किस तरीके से लोगों को कितना टेस्टी लगेगा, कितना लगेगा, और बीजेपी इसको कितना एडाप्ट करेगी, कांगरिस को काउंटर कर ने लिए, क्योंकि बीजेपी की तमाम नीतियों को कांगरिस ने तो एडाप्ट कर लिया, कि बाई, उनके हिंदुत के मुकाबले हमारा भी हिंदुत है, उनके मंदिर के मुकाबले हमारा तो एक संभावना उसको भी हमें open मानके चलना पड़ेगा हम इससे पहले कि आईपी सिंग साब को जोड़ें जाहिर है कि नतीजे उनके लिए नकिवल उत्साह पैदा करने वाले होंगे बलकि इससे एक 2019 का इशारा भी आईपी सिंग साब ले रहे होंगे और जब डिबेट से निकल कर जाएंगे तो फिर बदाईयों का ताता भी बीजेपी नेताओं के लिए लगेगा हम जरा विबाजी और बरजन जी को जोड़ना चाहते हैं बरजन सिंग जी कहां दिक्कत हुई सर कहां चूक हुई इतनी मेहनत 22 साल के एंटीन कंबेंसी पाटीदारों के आंदोलन के बाद एक बड़े पाटीदार नेता का आपको साथ जी एस्टी को लेकर गुसा लेकिन कहीं कुछ काम नहीं आया कम से कम एक्जिट पोल में जो पिक्चर दिख रही है वो यह बता रही है कि गुजरात में सारे फैक्टर एक तरफ और गुजरात की अस्मिता और प्रदान सिखाई पर रहा है इसके इसके विपरीत हम वहां गवर्मेंट बनाएंगे नंबर एक बात दूसरे गुजरात का चुनाओ हमारे कांग्रेस पाल्टी के लिए इसलिए बहुत मायने है कि पहली बार 22 सालों के बार हमने गुजरात के लोगों को उनके इसू पर बात करना हुआ क्योंकि हमारी प्रधान मंत्री से लेकर पूरी सरकार एक मिनट के लिए उस चुनाओ में किसी माडल और किसी डिवेट पर नहीं आई वो पाकिस्तान अफगानिस्तान आयर साहब मनमोहन सिंग जी इनी से के इर्दगिर्द घूमते रहे तो इसमें जो हमने जीता जो स सिती सरकार कियो किस पार्टी की भाचे जनता पार्टी क्या होगी तरीके से देने चुनाओ यह पर नामोहन के नतीजों से आप हार स्विकार कर रहे हैं पर आप करें को कभी माना ही नहीं मैं 87 से राजनीत कर रहा हूँ यही चानक की बिहार में यही बेबी पी बिहार का क्यार जलता है था हमारा हमारी पार्टी पांच बाद से चुनाओ हार रही थी हमारा वोटर वहां बोकल नहीं है जो जाकर चिलाएगा आपके स्टूडियों बैट करके और माइक लगा करके क हम कांग्रेश को वोट दे कर आ रहे हैं जब नतीजा आएगा 13 तारीको 11 बजे के बाद हमें बुलाईएगा हम स्वीप कर रहे हैं वहां भात्ये जनता पालती वहां चुनाओ हार गई है उस्तरी मोदी जी नैतिक रूप से पराजित हो चुके हैं बहुत अच्छा रजलता जा रहा है चलिए एकजिट पॉल से कांग्रेश पालती का कोई सरोकार नहीं दिखाओं जब अभी तर दिखा रहे थे तो आज वो क्यों नहीं दिखाएंगा उनको जीता हुआ नहीं लेकिसा पंजाब में बार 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 उदारर देने पड़ते हैं चलिए हम थोड़ी दे नहीं किया और आज चुके आप हारते दिख रहें तो खारिज कर रहें वियार एक अपबात के तौर पर हो सकता है इसमें कोई दोराय नहीं है हम अपने दर्शकों को यह भी बताती को एकजिट पॉल ऐसा नहीं है जो कॉंग्रेस पार्टी को कहीं बड़त दे रहा हो कहीं फिर भी आपका दावा आपका विश्वास अपनी जगह है हम तो खुद ही कह रहें कि अधारे को मुकमल पिक्टर आवारी सामने होगे ठीक आईपी सिंग साब अगर कॉंग्रेस पार्टी चुनाव जीत रही है तो पर एकजिट पॉल के यह अकड़े क्या है अगर कॉंग् ब्रजयन जी के मुताबिक तो रगनादन जी आपका प्रस्ट मुझसे है जी हाँ देखे पूरे पैनल में जितने अच्छे लोग बैठे हुए हैं रगनादन जी मैं तो सरी विजेव पाध्या जी के साथ हम सब 2012 से ऐसे आउसर आए कि हम लोग बैठते रहे एक विजेव पाध्या जी ने इस बात को भी कहा कि अगर देखा जाए तो जो बिहार का एकसिट पोल था उसको छोड़ दिया जाए तो अभी तक विजेव पाध्या जी और हम दोनों लोग लगातार नेट पर सर्च कर रहे थे कि अभी तक चालक्या टूड़े का अभी डेकलेर हुआ की नहीं तब तक रगनादन जी आपने चालक्या टूड़े को दिया मानी अमिसाजी की बात को कहा जा उन्होंने कहा कि गुजरात में हम 150 से ज्यादा सीटे जीतेंगे तो दोनों करीब करीब दोनों बातें बैठती हैं उससे अहम बात जो कॉंग्रेस के पास हिमानचल था वो हम छीन रहे कॉंग्रेस वहाँ पराजित हुई है और इस एकसिट पोल आए उनमें सभी में हिमानचल में कॉंग्रेस हारती नजर आ रही है और भारती जनता पार्टी सरकार बना रही है और दूसरा सबसे हैं मुद्दा की राहुल गांदी और उनकी पूरी टीम तीन महीने जीस तरह कैंपेंड कर रही थी गुजरात में 22 आपने भी कहा कि 22 सालों का एंटी इंकम्बेसी फैक्टर भी वहां काम कर रहा था तमाम बातेशा वहां थीms जो बच्चा अगर जन्म लिया होगा तो 22 साल का होगा तबसे वहां बीजेपी शासन में रही है सरकार में रही है मानि प्रधान मंत्री जी का वो छेत रहा है और वहां भारत जनता पार्टी छटवी बार साथ कहा जाए कि भारत की इतिहास में पहली बार छटवी बार भाजपा वहां सरकार बनाने जा रही है तो ये काम के आधार पर बिजे जी से इस बात से मैं समत नहीं रहूंगा कि काम के आधार पर जंता आकलन करती है संग्ठन के आधार पर जंता आकलन करती है और ये जो रिजल्ट एक तरह से जो वहां दिखाई देता है एक सिट पोल के माध्यम से मीडिया में निशित तोर पर एक ऐसा बर्था वो लगाता रही कहता रहा कि भारती जंता पार्टी गुजरात लूच कर रही है वहां भारती जंता पार्टी का माना था जो हमारी वर्किंग है कॉंग्रेस हवा हवाई पार्टी है कॉंग्रेस के गाउं से लेकर कस्मों तक शहरों में एक कारिकरता पैनल पर बैठे नेता तो मिल जाएंगे लेकिन उन्हीं नेताओं से कहा जाए कि सो ऐसे कारिकरता मंडल अस्तर के ब पूर बहमत की सरकार के साथ भारती जनता पार्टी और आगे बढ़ेगी बीजेपी और मजबूत होगी अब पूरे देश में भारती जनता पार्टी का परचम होगा ठीक है सर अच्छी बात है लेकिन अब अपे दर्शकों को बता दें कि ये एक्जिट पोल के आंकड़े हैं परिडामों की असली पिक्चर नहीं है सारे एक्जिट पोल बीजेपी को आसानी से सत्ता तक पहुँचते छटी बार एक बार फिर से दिखा रहे हैं लेकिन जो मुक भी यकीन और भरोसा रखें चुकि पहले ऐसे तजर्वे रहे हैं तो तकरीबन तकरीबन एक्जिट पोल कई बार फेल भी हुए है लेकिन जादे तर उन्होंने एक मुकंबल पिक्चर एक संकेत हमें देने की कोशिश की है हम विबाजी को जोड़े इससे पहले आईपी सिं को है इस पोलराइजेशन का काम भारती जनता पाठी नहीं करती है हम तो सबका साथ सबका विकास हम जात्ती पंथ मजहब और भासा के आधार पर करते ही राजनीत नहीं करते हैं सबस्ता को कि बात को समझना चाहिए कि कांग्रेस का नाम लेना भी कांग्रेस के परचार के बराबर है यह कॉंग्रेस ओ, कॉंग्रेस जो 403 की बिधान सभा है, उस 403 की बिधान सभा में चार सीट जीती है, कॉंग्रेस ते तीन बड़े दल उत्तर प्रदेश में हैं, मैं ते कहूंगा कॉंग्रेस को जब बिठाय जाए, तो और भी जो अपना दल जैसे बड़े दल हैं, जिनके 11 विधायक उनको भी बिठाना चाहिए तो Congress कहीं ने कहीं अगर अगर अपना Desperience दिखाती ऑफस्तिती दर्च कराती है तो इस टूडियो मे दर्च कराती है अकबारों में दर्च कराती है वैसे Congress पूरी तरह उतरपर्देश में समाथ हो चुकी है एक उमीत थी रबनना जी एक उमीद थी कि राहूल गांधी को रास्तिय अद्थ बनाने का बड़ा कार्ड कॉंग्रेस ने खिला था एक उमीद जगी थी उनके अंदर कि हो सकता है कि 47-48 वर्षिय एक मेचियोर राहूल गांधी कुछ बेहतर करेंगे बनाने को दिल कर रहा है एक्जिट पॉल के नतीजे दिल के जादे करीब आ रहे है या फिर जो बर्जिन जी बात कह रहे है कि 18 तारीक को 11 बजे ये तस्वीर बिलकुल उलट होगी दूसरी होगी देखिए सबसे पहली बात तो रजलड आने का इंतजार करना चाहिए ये मैं भी कहूंगी लेकिन दूसरी बात मैं यहां पर बड़ी देर से अपने सारे सीनियर्स लीडर्स की बाते और पत्रकारों की बाते सुन रही हो जिस तरीके से उन्होंने बीजेपी को लीड करते हुए दिखा है लेकिन मैं जूनियर हूँ इन लोगों से राज़नीती में लेकिन मुझे लगता है कि बीजेपी का सबसे बड़ा फेलिवर है और वो चुनाओ हार चुकी है जिस तरीके से नरेंदर मोदी जी ने आज ओट डालने के बाद उनके चहरे पे डर था और उन्होंने इतनी बड़ी रोट शो कर दी एक देश का प्रधान मंत्री पूरा चुनाओ आयोग की आचार सहिता की उलंगन करते हुए ये डर नहीं था तो क्या था जो रोट शो किया गया तो मैं मानती हूँ कि BJP पूरी तरीके से गुजरात में हार चुकी है डर नरेंदर मोदी जी के चहरे पे था तभी उन्हें रोट शो करना पड़ गया है कि देश का प्रदान मंतरी आचार सहिता का उलंगन कर रहा है हम कैसे एक तरफ हम आचार सहिता की बात को है आऔर कानूनों की बात करते हैं उन्होंने किस तर्ज पे ये रोट शो किया वो दरे हुए थे, सहमे हुए थे, गुजरात उनको अपने हातों से निकलता दिख रहाता, ये सारे पैनल को, मैं उनकी बातों को एगरी हूँ, लेकिन कहीं न कहीं प्रधान मंतरी नरेल मोदी जी को गुजरात हारते हुए दिख रहाता, इसलिए उन्होंने रोड शो किया है और मैं मानती हूँ कि वो पूरी तरीके से, अगर देश का प्रधान मंतरी इस तरीके से आचार सहिता का उलंगन करता है, तो वो पूरी तरीके से गुजरात का चुनाव हार चुके है, मैं ये कहूँगी ठीक, आते हैं आपके पास, आर्विपाद्याय साब, अगर ऐसा है भी, थोड़ी देर के लिए अगर हम विवाजी की दलील को मान भी लें, तो क्या रोड शो काम कर गया? थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं उसमें कई सारे फेक्टर होते हैं, हाँ, कुछ इंपेक्ट जरूर आता है, जैसे कि आपने देखा कि उस दिन अभी एलेक्शन कमिशन ने मना कर दिया, तो दूसरे दिनों नो नो ने ठीक है, भी सी पलेन के थुरू जाके और फिर रोड सो किया, मतलब तो वो सारी चीज़ मतलब बीजेपी को या नरेंदर मोदी जी को सायद नहीं मिला, यह पहला ऐसा चांस था, हाँ, देखिए, इस्ट्रेटेजी जब रजल्ट आते हैं, तो डेफिनिटली उसका एक हैना लेसे होता है, उसमें देखा जाता है, क्या-क्या कमिया रहीं, क्या-क्या खामिया रही है, हार जी ते अलग मेकर है, लेकिन सबसे बड़ा जो प्रस्ण चिन ने लगा गुजरात मॉडल पर या गुजरात के विकास पर, अगर माली यह वही मॉडल और वही विकास वहां पूरी तरह से विकसित था गुजरात, तो उसकी बात होनी चीए थी, वो बात कहीं ने कही की कोशिस की, तो मुझे लग रहा है, कॉंग्रेस अगर ऐसे प्रणाम आते हैं, तो कॉंग्रेस सायद आम आदमी तक उन सब चीज़ों को नहीं पहुंचा पाई, जो उसे पहुंचानी की ज़रुवत थी, या संख्णात में कहीं कोई कमजोरी, जैसा कभी मैं देख रहा थ देखे, आप 18 को देखिएगा, मैं भी रहूँगा, आप भी रहिएगा, 11 बजे पिक्चर साफ होगी, उनका कहना भी जायग है, 22 साल का एंटी इंकर्वेंसी, और यहां कोई बर्ग संतुष्ट नहीं दिख रहा, लेकिन सर एक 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 जिट पोल नहीं, उनकी बात अपनी बिल्कुल स्टेंड कर जाती है, अगर कोई भी एक एक जिट पोल कहीं यह दिखा रहा होता, कि 120 पर कॉंग्रेस पहुंच रही, मैं मानता हूं लेकिन वो सब चीजें दिख रही थी, मेरे कहने से या मीडिया के दिखाने से यह नहीं है, ब्यापारी बर्ग वहां संतुष् यूथ वहां पर रिसान है, रोजगार वहां पर था नहीं, तो फिर ऐसा कॉन सा मिरेकल था, बियासा कॉन सा मॉडल था, जिसकी वैसे वो कही न कहीं सब लोग इतना, इस बात का सानी हूं कि वो जहां जाएंगे, गंगा मया के पत्र हो जाएंगे, गुजरात के पत्र, तो लेकिन ये जो एक परंपरा सुरू हो गई है, ये परंपरा कहीं न कहीं, लोग संतर के लिए गातक है, देखे संबैदाने की जो भी संस्था है, जाए वो वीए पिया कॉंग्रेस है, सपा है, बिश्चर उस पर आए कि सबह सबह पर लोग संतर के लिए बहुत कुछ गातक रहता आया है, अलग-लग डिबेटों में, लेकिन आज तो हम महा एक्जिट पोल पर चर्चा कर रहे हैं, जहां एक मुकंबल पिक्चर न सही, लेकिन एक संकेत, एक संदेश हमें जरूर मिल रहा है, हैमत बिश्चोई साब, जब आर्भी पादिया साब ने पहला कॉमेंट क था तो उन्होंने कहा था कि ये विकास की जीत नहीं है, ध्रूवी करण की जीत है, फिर वो अभी दुबारे जब दलील दे रहे थे, तो वो ये कह रहे थे कि नहीं साब वो व्यापारियों में गुस्टा कहा था, वो डव्लप्मेंट की पिक्चर कहा थी बगेरा बगेरा, क्या गुजरात ने ये साबित कर दिया है एक बार फिर से कि सारा अन्रेस्ट एक तरफ, लेकिन जहां तक विश्वास और यकीन की बात है, वो ब्रैंड मोदी एक तरफ, ये बीजे पी भी नहीं, ये ब्रैंड मोदी की जीत है, इस एग्जिट पोल के मुताबिक, क्या ऐसा है, देखे बात ये है, कि आप विकास की बात करते हैं, तो आप राय बरेली कॉंस्टेंसी को और जो मोदी जिस विदान सभा से चुना लड़ते हैं, उन दोनों को कंपेर कर लीजे, तब पता चलेगा विकास कहां हुआ, कहां नहीं हुआ, ये आप राय बरे इस बात पर क् प्लिटिकल पार्टी बहस करने को तैयार थी, इस पार निश्चत तोर पे राय बरेली का जो मामला है, वो राहुल गांधी जी के बहुत पक्ष में नहीं जाता है, अच्छा, जहां तक धुर्वी करन की बात आई, तो धुर्वी करन की बात यती उत्तरपदेश में बात आ चुनाओ पर बहुत भारी असर होना, इसकी कोई संभावना ही नहीं थी, इसी कारण जो कॉंग्रेस ने भी वहां पर हिंदू कार्ट खेलने की कोशिश की, तीसरी बात यह है कि अभी पार्टीदार की में देख रहा था, पार्टीदार कुल 14% है, उसमें भी सूरत और बाक अख़बारों में जो छपा, उसी आधार पर जालतार हम लोगों की जानकारी, और वो जो जानकारी है, उसमें भी आधी अधूरी जानकारी है, अभी इंडियन एक्स्प्रेस ने दो रिपोर्ट छापी थी, उसमें उसने लोगों के असंतोश की जानकारी दी थी, सूरत को वैसे भी दी थी तो उसमें लोगों ने कहा कि हम बहुत सारी चीज़ों से सरकार की नाराज है लेकिन जब उनसे अंत में पूछा गया क्या आप वोट किसको दोगे तो उन्होंने का हम इतने नाराज नहीं बात यह है कि जहाँ पर भी मैं अपने परिवार में रहता हूँ अपने पिता से नाराज हूँ लेकिन अपने पिता को छोड़ कर मैं जाने की सिती में हूं या नहीं हूँ वो बात दूसरी होती है तो इसलिए गुजरात का जो चुना हुआ है उसमें ये सब चीजे तो ठीक थी कि कहीं ना कहीं नाराजगी थी लेकिन आप वहां जाकर देखिए उत्तर प्रदेश को गुजरात से कंपेर करके देख लीजिए तो फिर समझ आएगा कि गुजरात में विकास क्या हुआ ने विशेلامिए साब हम विजर जी से समझना चाहते हैं लेकिन उससे पहले जब हमने यही बात बरजन जी के सामने रखे तो इन्होंने काउंटर में का कि आप तो देखी नहीं पार है किßफ। क्या कमाल कर रहे हैं आप समझ ही नहीं पा रहे हमने फलाने मुद्दे को केंदर में ले आए हम धिमा के मुद्दे को केंदर में ले आए हम समझना यह चाह रहे हैं कि कॉंग्रेस पार्टी बाइस साल की एंटी इंकंबेंसी को बहुत सारे पॉजिटिव फैक्टर उसके साथ जैसे पार्टीदार पहली बार बाइस सालों में इतनी बड़ी तादाद में कॉंग्रेस पार्टी के साथ जुड़े तीन युवा नेता गुजरात में उसे मिले बीजे पी के भी तमाम ने है कि जिस समय बीजे पी सत्ता में आई थी उससे पहले जो कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री थे उन्हों ने भी एक ग्रुप बना कर जैसे उत्तरपदेश में वो चला था कि कई जातियों को मिला कर एक समुख बनाया था मुलायम सिंग जी ने भी बनाया था और बाकी लोगों देताओं को सामने रखके इस समय राहुल गांदी जी चले वो उनकी कितनी पकड़ बनी है या कितनी पकड़ नहीं थी अब जैसे हादिक पटेल को इस समय जितनी पॉब्लिसिटी दी गई लेकिन इस समय जो आज के अनलेसिस लोगों ने लिये हैं लोगों ने रिजल्ट के बाद सबसे लंबे समय तक मुख्यवंत्री या एक पार्टी का शासन पश्चिमी बंगाल में रहा लेकिन अब बीजेपी का जो गुजरात में शासन है शायद उस रिकार्ट को तोड़ने की सिती में है तो यह जो बाते हैं यह इसके बगार नहीं होती है नरेंदर मोदी को जिस ढंग से काम करते हुए लोगों ने गुजरात में देखा है गुजरात के गाउं के अंदर सड़कों की क्या सिती है उत्तरपदेश में क्या सिती है इसको देख लीजे और विकास का काम जहां तक होता है अगर विकास था और वीजे पी विकास को लेकर इतना कॉन्फिडेंट थी तो फिर प्रदान मम्तरी जैसी शक्सियत परचार में जो ताकत जोक रही थी अलग बात है कि उनका होम स्टेट था उनकी साख उनकी परतिष्ठादाओं पर लगी थी दोजार उन्नीस इसी चुना पर ते का था इसके बाब जुष सर मुगल औरनग्जे बाबर यह सब अपिसूट क्यों हुआ पाकस्तान अगर विकास का ही लिक मस्टेस्ट होना था तो फिर ये क्यों हुआ और प्रदान मंतरी के मुखार बिंस से क्यों हुआ सा ओन soir पक्षबी उस मुद्धे को लेता है यह तो एक स्वाभावी गती है राजनेतिक चुनावार की जब अगर विकास नहीं है तो आप दूसरे मुद्धों पर लेके जाएंगे क्यों एक मॉडल आपके पास नहीं है अधरवाईज अगर पास मॉडल होगा तो आप जाने नहीं देंगे उधर आप कहेंगे नहीं विवाजी एक मेड़ा आ रहा है और इस काम पर हमें बोड़ दीए हमने यह किया है तो वह एचीमेंट मेरे खालते किसी भी पॉलिटिकल पा यह बताते हुए कि जो आंकड़ा है वैसे तो लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है लेकिन फिर भी अगर हम इसे पढ़ें तो यह ABP News और CSDS का जो एक्जिट पॉल है वो बीजेपी को 112 सीटों के बीच में सीटें दे रहा है कॉंग्रिस गडबंदन को 60 से 68 के बीच में सीटें दे रहा है और अन्य अदर्स को 02 के बीच में दे रहा है कुल 182 सीटे हैं गुजरात की विदान सभा में सहारा समय ने जो एक एक्जिट पोल किया है उसके मुताबिक 112 सीटें बीजेपी को 68 सीटें कॉंग्रिस को और दो अन्य के खाते में हैं News 24 चान 47 47 सीटें कॉंग्रिस गडबंदन को और अन्य के खाते में एक भी नहीं रिपब्लिक टीवी जो एक आकड़ा एक्जिट पोल के जरीए हमारे सामने रख रहा है वो 109 बीजेपी को 71 कॉंग्रिस को और दो अन्य के खाते में और आज तक और एक्सिस का जो एक्जिट पोल है उसके बुताबिक 99 से 113 के बीच में बीजेपी 68 to 82 यानि 68 से 82 के बीच में कॉंग्रिस गडबंदन और 1 से 4 के बीच में अदर्स के खाते में सीटें जाती दिख रही है इसके अलावा भी जिन एजंसियों ने अपने सर्वे किये हैं और एक्जिट पोल के आकड़े रखे है उनमें जादे तर्वे बीजेपी को पूर्ण बहुमत मिलता देख रहा है जो बहुमत का आकड़ा है गुजराद विदान सवा में वो 92 का है विजह जी अब एक सवाल लेकर हम आना चाहते हैं देखिए आपने शुरुआती टिपड़ी में कहा था कि विकास पर वोट नहीं कर ले और खासतोर से प्रदान मंतरी मोदी की असेंबली और राय बरेली की आप तुलना कर ले तो एक फर्ग जो है वो आपको साफ मिल जाएगा फिर हमने सवाल रखा कि अगर ऐसा था और गुजरात मॉडल का डिवलप्मेंट को लेकर अगर लिटमस टेस्टी होना था तो चुनाओ को आज कल जिताने का काम कर रही तेखे रभनंदन जी यह जो हमारा बदलता हुआ समाज है जिसमें सोसल मीडिया बहुत इंपोर्टेंट हो गया है लोगों में अवेरनेस है जाग रुकता है समरिद्धी है समरिद्धी इस माइने में कि गरीबी का जो आकड़ा है कहीं ने कहीं कम हो रहा है लगातार तो आप देखें अमेरिका के चुनाओ थोड़े दिन पहले वे जड़े टरंप चुनाओ जीत के आए बहुत समरिद्ध अमेरिका है बहुत बिक्सित अमेरिका है पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा डेबलप्ट अमेरिका कहा जाता है और वहाँ पे इसलामी कटरवाद के खिलाव टरंप का जो कैमपेन था, वो कोई विकास का मुद्दा नहीं था। उसके बाद आप कैसे कह सकते हैं कि सिर्फ डेवलमेंट से आप जी सकते हैं। जब अमेरिका के चुनाव में आपको एमोशनल कार्ड खेला पड़ता है, तो इससे साफ है कि हम लोग तो अभी विकासील देश हैं, हमारी इस्तिती तो बहुत पीछे हैं उससे, दूसरी बात, इटावा में सबसे ज्यादा डेपलमेंट अगर उत्तर प्रदेश में कही है, लोग सभा चुनाव समाजवादी पार्टी 2014 में वहां हार जाती है, और विधान सभा भी चुनाव कोई, अभी BSP के पास से शायर, तो हां, उनकी इस्तिती कोई बहुत अच्छी नहीं है, वहां समाजवादी पार्टी, जबकि डेवलमेंट में सैफाई मॉडल है, सैफ अगर वोट मिलता, तो देखे, विकास एक सतत प्रक्रिया है, पहले रोटी कबड़ा मकान चाहिए, फ्रिज, उसके बाद फ्रिज, टीवी, कार, बगला, दूसरी चीजे बदलती जाती है, जरूरते बदल जाती है, विकास की जरूरते बदल जाती है, मॉडल बदल जाता ह तो विकास तो एक चीज है, जो काम होना चाहिए, लोग बांते हैं, और जो कोई भी सरकार होगी, तो बजट तो खर्च करेगी ही करेगी, उससे तो डवलमेंट होगा ही होगा, दूसरी बात होती है कि भाई, इमोशनल कार्ड तो खेला गया, उत्तर प्रदेश के बिदान स सबाचुनाओं में, लेकिन प्रधानमत्री गली-गली घुमे, उसका नतीजे वासाली की सारी सीटे जित गए, सिर्फ बनारा सी नहीं आसपास की, उत्तर प्रदेश में 325 सीटे जित गई भारती जिता पार्टी अपने सहयोग्यों के साथ, तो जो मेहनत करने की बात है, प कांगरेस से साथ दिक्कत क्या रही, अगर ये एकजिट पोर्ट ठीक है, तो कांगरेस साथ दिक्कत यह है, कि वहां राहूल गांधी चेहरा है, उसके पीशे अलपेस हैं, जिगनेस हैं, हार्दिक हैं, कौन मुखमंत्री होगा, पबलिक के सामने कोई एक पक्का चेहरा होन हैं, तो GST से लोग नाराज हैं, हम लोग भी इस बात को जानते हैं, पत्रकार गिनाते, कि GST पे लोग नाराज थे, लेकि नोट BJP को दिया, उसके अलग-अलग कारण है, जिन लोगों ने अपने बिल पे लिखा कि कमल का फूल एक भूल, हमारी भूल कमल का फूल, जब उन उनका दबाव बनाने के लिए, हम रहेंगे BJP के साथ, लेकिनी दबाव बनाना है उनको, तो जो ये सारे पहलू है, इन चीजों को देखके ही किसी चुनाओ के बारे में कोई आकरण कर सकते हैं, चीजे बदल गई पर अगर तरीके से अगर हम सोचेंगे, तो चुनाओ का ज शायद हम लोग इसलिए कहते हैं, लेकिन राहूल गांदी ने तो इस बार काफी कम्यूनिकेट करने की कोशिश की, लंबा दौरा उनका रहा, वो कई बार बच्चों को गोद में ले लेते थे, महिलाओं के साथ तस्वीरें खिचाते थे, काफी कनेक्ट उन्होंने बनाया, क्या उस कनेक्ट ने कोई असर नहीं दिखाया, या ब्रेंड मोदी के सामने कोई असर नहीं दिखाया? गुसे से नहीं प्यार से हराएंगे, तो इस तरह के जो बयान है, जो पंच क्रियेट करते हैं, वो पब्लिक को सूट करते हैं, और आप देखिए, मोदी के भाषणों में इस तरह के धेल सारी चीज़ें सामिल करके, पब्लिक को कम्मुनिकेट करने की कोशिश करते हैं, हम करने की कैमपेनिंग देखी है, 2017 में अभी अखलेस और राहुल की एक साथ जो कैमपेन हुई उसको भी हमने देखा है, लेकिन जो लोगों में जो इमेज राहुल गांधी की दो हजार चौदा तक थी, और चौदा के बाद जो है, उसमें बदलाव आ रहा है, राहुल कांग्रेस के हिस्सा है, मरिसंकर एयर कांग्रेस के हिस्सा है, उन्होंने क्या किया, तो पब्लिक तो आपको पूरे बुके में देखेंगी न, अकेला फूल बहुत सुन्दर हो सकता है, लेकिन बुके के बाद की फूल अगर उतने अट्रेक्टिव नहीं है, जैसा बना ली कि हमें इस धारा पे काम करना और इस एजेंडे पे काम करना है, बरजयन जी अब हम आपके पास आना चाहते हैं, देखें हमारी रिक्वेस्ट यह है गुजारिश क्योंकि आज की तारिक में तो हम एक्जिट पोल पर चर्चा कर रहे हैं, डिनायल मोड में मत रहिए अच्छी बात है कि आपके लिहाद से वो नतीजा आए, जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लेकिन हमारे सामने जो पिक्चर है, हम तो देखें उसी को सामने रखकर बात करेंगे, और इस पिक्चर के मताबिक हम सबजना यह चाह रहे हैं कि कहा चूक हुई, क्या एक बार फ अच्छी बे मिलाना, जब पूरा देश मोदी जी की जैजे कार कर रहा था, स्री राहूल गांधी जी ने 18 राभ्यों में दोड़ा करके भूम अदगान कानून पर सरकार को बिरेल किया, उनको जुगने के मजबूर किया, अब आप गुजरात के चुनाओं में आ जाए, जि अच्छी पाँ तो कुल कामयाबी यही है, नहीं सवाल तो लोग और आप खुड मांघ रहे हैं की राहूल जी बेहतर करें को तीसरी हिस्जी जा गरिडि वायुड है, हम तो कहा रहा हैं, बार बार के कोई मुकंबन यह आखरी पिक्चर नहीं है, रहाटी पिक्चर नहीं है करना होगा विजय के रूप में उनके जो विजन को कनवर्ट कर सकते हैं तो आप किसी पालती को चाहे हमारी पालती हुए किसी पालती को अगर आईपी सिंग की बात को सही मां दिया जाए तो 1957 से बात पेई जी ने चुनाव रहना शुरू किया और नहीं सो चानवे में गवर्मेंट में आए तब तो उनकों मत्या करके मर जाना चाहिए था आप सवाल तो नहीं दे प्रजेंजी एक चुनाव दस चुनाव की बात नहीं आप सवाल तो नहीं है 18 तारिकों परणाम आएगा अरे वो हम में पता है हमारी आवाद आपको मिल रहे ही कि नहीं इतने सारे लोग जो हमारे साथ ख़रे दिखाए परे प्रजेंजी हमारे दर्शकों को बता दे हमारे हम चाहते हैं कि आप सवाल पूरा सुने और उसके बाद आप जवाब दे हम बिलकुल ये दावा नहीं कर रहे हैं कि साब यही आकड़ा जो है वो असली पिक्चर में अब दील होने को तयार है जो इस्थिती है हम उसे लेकर एक सवाल रखना चाहते हैं यह देखें जो हम बार-बार आपको बता रहे थे वो एक वो एक तस्वीर समयक तोर पर आपके सामने है कि अलग-लग एजनसी अलग-लग निउस चैनल किस तरीके से आकड़े बीजेपी क पंग्रेस और अदर्स के बीच में बाट रहे हैं यह ग्रैफिक्स के जरीए एक तस्वीर आपके सामने है ब्रजेंजी हम सवाल यह लेना चाह रहे थे बहुत अच्छी बात है कि आपने सरकार को बहुत सारे मुद्दों पर घुटने पर लाने की कोशिश किया हमारा सवाल टो हमें लगता है कि वह मुद्दा कहीं चला ही नहीं तो क्यूं ऐसी चीजों को आप पकड़ रहे हैं जो चीजें पब्लिक में पब्लिक में क्या कहते हैं उससे कोई क्रेज ग्रीएट नहीं कर पा रही है जैसे जब से आरक्शन का मुद्दा आपने उठाया बीजे पी त शायद इसलिए आप अपनी बात जारी रखे होते हैं यह जो बात है कहीं आई पी सिंग साहब ब्रिजयन जी ने इन बातों का जवाब दीजी किसाब कॉंग्रेस पार्टी ने यह कर दिया कॉंग्रेस पार्टी का प्रेशर था कि आपने इतने सारे अबेंडमेंट जी एस्ट एक छोड़ा सा ब्रेक हमें लेना पड़ेगा लेकिन ब्रेक के उस पार जब हम लोटेंगे तो एक बार फिर से हम वो पिक्चर दिखाएंगे और दरसल हम यह सबजना चाहते हैं कि अगर यही तस्वीर मुकंबल तस्वीर के करीब होती है तो फिर वो जो हमने शुरुयात म एक जमाने में आला कि अब वो गड़ तूट चुका है लेफ्टिस्टों का किला एक गड़ माना जाता था तो क्या गुजरात अब राजनीति की उसी प्रियोगशाला की रहा पर है और आने वाले समय में क्या इसे चुनोपती देना मुश्किल होगा दोजार उन्नीस में इ इसका अश्र क्या पड़ेगा एक छोड़े से ब्रेक के बाद आएंगे तो फिर चर्चा को इस तरफ ले चलेंगे तो आर्थो आयर्वेद एक तेल और कैप्सूल खुटना कंदा